आज मुझे आप सबको बताते हुए खुशी हो रही है कि सेलेस्ट्रॉन के नए मॉडल्स जो अभी करीब एक साल पहले लाँच हुए थे वो इंडिया में फर्स ताइम हम लाँच कर रहे हैं यह तीन मॉडल्स हैं स्टार सेंस एक्स्प्लोरर की नाम से आते हैं इसमें ल्ट है आपका पांच इंच वाला उसके बाद यह फोर इंच का रिफ्रेक्टर है जो इस साइड में पढ़ा हुआ है और उसके बाद यह 127 रिफ्लेक्टर है तो इसके बारे में ब्रीफली मैं आज आपको बात करूंगा बेसिकली एक छोटा सा इंट्रोड़क्शन है कोई आप से लोगों ने सेलस्टान के स्काई मैप्स, स्काई पोर्टल एप्स यूज की होंगे मुबाइल पे और आप टेलिस्कोप्स अपने डे डू डे रोज मर्रा यूज करते हैं तो इसमें आपके जो या तो कंप्यूटराइज गो टू हैं जो ऑबजेक्स ढूंड के देत करते हैं तो मुबाइल को हाथ से पकड़ के आप करते हैं तो उस चीज को एलिमिनेट करके प्लेट सॉल्विंग टेक्नॉलिजी जो है सेलस्टान ने बहुत ही अच्छा एक मेथड निकाला है प्लेट सॉल्विंग टेक्नॉलिजी के उपर उन्होंने बेसिकली जो आपके इस तरीके से उसी में साइड में एक माउंट मना दिया है डी एक सीरीज में और इसमें ल्टी मॉडल में उन्होंने उसके उपर ही बना दिया मोबाइल का माउंट तो जो प्लेट सॉल्विंग मेथेड़ोलिजी है उसमें बेसिकली टेलिस्कोप आपका स्काई में जस आप जो है ऑबजेक्स ढूंटे हैं तो यह प्लेट सॉल्विंग टेक्नॉलजी है कि आपका ठेलिस्कोप जहां भी पॉंटेड है उसकी जो इमेज है उसकाई की उसको इसके डेटाबेस से अब की डेटाबेस से मैच करते हैं और फिर ऑबजेक्स ढूंटे हैं तो यह प्ल 130 मॉडल है 130 मॉडल यह 130 ट्यूब वही है जो एस्टामासर 130 यह नेक्स्टार 130 SLT में है वही 600 mm फोकल लेंथ में इसमें जो आई-पीस है 10 और 25 mm है एस्टामासर 130 में आग आपको याद होगा 10 10 और 20 mm आते थे लेकिन इसमें 10 और 25 mm दियें तो जो 25 mm है वो करीब 26x पावर देता है और जो 10 mm है 65x पावर देता है आपको एक 2x बार लो या 3x पार लो आपको लेना चाहिए इसमें बहुत सिंपल है आप्टिकल ट्यूब जो है वो आपकी हाँ स्लाइड कर जाती है और दू फोटो ये मुबाइल लेता है और अपने डेटावेस से मैच करता है अफकोर्स इसके साथ एक कोड आता है इस टेलेस्कोप के साथ वो बहुत इंपॉर्टन्ट कोड है एक एप का कोड है स्टार सेंस एक्सलोरर अपका जो अपने अपने मुबाइल पे चाहिए वो एंड्र स्लोव मोशन केवल आपको दी हुई है फिर वही बात करनी है कि रड़ डॉट फांडर से आई पीज को आपने एलाइन करना है और फिर इस आप से आपने एलाइन करना है जो आई पीज में सेंटर है मालनी जे बीटल जूस तार यह सीरियस है जो भी है उसी को इसमें यहां code आपने डालना है और उसके बाद एक बार align हो जाए तो कोई भी उसके आसपास की objects हैं वो आप देख सकते हैं इसमें star का एक button रहता है जिस पर आप tap करेंगे तो उस वकत हमारे sky में उस time पे उस जगा पे कोई भी चीज अवेलिबल हो तो वो आ जाती है एक अच्छी बात यह है कि इसमें plate solving technology है तो वो आपको बहुत help करती है objects जो sky में है आप telescope वहाँ point कर सकते हैं लेकिन इसमें जो go to में हमारी एक limitation रहती है कि हमें एक power source चाहिए होती है इसमें ऐसा कुछ नहीं है कहने का मतलब यह है कि यह manual telescope ही रहा लेकिन आपकी जो app है उसके जरीए आप जो है objects काई में ढूंड लेते हैं और इसमें ना तो wifi connection की जरूरत है हमें ना आपका जो mobile phone है उसका data ही use होता है तो बहुत simple तरीका है और दूसरी बात कि आप telescope कहीं भी उठा के रख दीजिए तो आपको बार बार जो है बहुत दो मिनट के अंदर ही alignment हो जाता है क्योंकि वो दुबारा उस जगा से फिर photo खीशता है फिर match करता है और फिर आप कर सकते हैं तो यह बहुत ही आसान तरीका है और अच्छी technology है जो उन्होंने निकाली है प्राइस के उपर भी मैं बाद में आऊँगा अब next model जो है वो 127 mm में है जैसे power seeker आता है बिल्कुल वैसा ही model है वही tube है बस रंग इसका दूसरा है लेकिन उन्होंने वही इसमें dock station बनाया और व लेकिन यह 1000 mm की tube है तो planets पे थोड़ा ज्यादा effective है और इसमें भी वही आई-पीस है 25 और 9 जो आपको 40x और 25 और 10 तो 40x आपको 25 आई-पीस दे रहा है और 100x आपको power दे रहा है 10 आई-पीस 2x बारलो add करेंगे तो double हो जाएगी और 2x बारलो fortunately इस model में company ने साथ में दिया है इन model में नहीं है जो DX वाले model है इसमें आपका basically stand deluxe है लेकिन मुझे एक अच्छी बात इसमें यह लगी Star Sense Explorer 130 में कि इसमें 2 इंच के आई-पीस भी लग सकते हैं इसमें adapter दिया हुआ है 2 इंच to 1.25 इंच तो आप उसको 2 इंच का आई-पीस लगा सकते है अगर आप adapter निकाल में है 102 mm यह 660 focal length में है जैसे आपका inspire आता है तो मैंने वो उठागे यहां पर लगा दिया पीस बेसिकली यह 102 mm का refractor है यह भी एक अच्छा इसमें option है जो Celestron ने दिया है में 4 इंच का refractor is equal to 6 इंच of reflector बेसिकली इन परफॉरमेंस छेसर साट मिली मीटर की है जैसे आपने inspire ली हमसे या और जगह से ली तो बिल्कुल वही ट्यूब है इसमें और stand इसमें भी डीलेक्स है अल्ट आजिमुत वाला दोनों एक्सिस पे altitude और आजिमुत दोनों एक्सिस पे slow motion है fine tuning के लिए fine control के हुआ हुआ है आप इसमें मुबाइल लगा के वह जब आप आप आउन करेंगे image लेगा वह और उसके बाद यह दोनों सेम एक्सिस में है आपका मुबाइल और आपका यह ट्यूब बिल्कुल सेम एक्सिस पे है तो फिर उस तरीके से आप objects ढून सकते हैं जब आपने alignment कर ल तो इसमें आपको 2X बार लो आप इसमें add कर सकते हैं 2X या 3X बार लो इसके साथ additional accessory में आप mobile phone adapter ले सकते हैं या कुछ camera के T-rings बगरा लग सकते हैं अगर आपने camera लगाना है या carry case ले सकते हैं हमसे ज़्यादा heavy नहीं है AZ mount में है सबसे बड़ी बात यह है बहुत simple life beginners के तो यह उन्होंने AZ mount में निकालें जो बहुत simple एक beginner के लिए तो price की बात कर लें जाते जाते थोड़े से expensive है नई technology है अभी time लगेगा और initial pricing है तो जो इसकी जो cost है वो मैं बता दू 130 mm जो इस तरीके से है आपका यह सारी चीजों के साथ पूरी accessories के साथ यह करीब 48 49 के आसप हाँ यह वाला model 130 DX यह वाला 48 49 का और same price इसकी 102 mm refractor की यह 5 इंच का है यह 4 इंच का है और अगर इसकी बात करें 127 mm की तो यह सस्ता है यह करीब 35 36 के आसपास revolve हो रही है correct pricing हम अपनी website india binocularshop.com पे डाल देंगे अगर आपको लेना हो limited stock है हमने कुछ samples ही इस वकत order की है हम भी response देखना चाहते हैं क्योंकि हमने इसकी बड़ी तारीफ सुनी थी और USA में बड़ी स्पीड से यह sold out हुए है तो हमने कुछ मंगाए हमने का introduce करते हैं उसके बात फिर इसको ज्यादा quantity में मंगाएंगे तो limited stocks अगर आपको लेने हैं मेरे whatsapp number 989921 2222 9560687095 जाते जाते मैं एक introductory video डालना था तो आपको helpful लगा होगा अगर आपको चाहिए हमारी website india binocularshop.com से आप ले सकते हैं या whatsapp कर सकते हैं thank you